कुल मिला के आपने अभी तक क्या किया, अभी तक आपने नाइट्रोजन को किसमें, अमोनिया में चेंज कर दिया और यही था biological nitrogen fixation. और इसके बाद फिर नाइट्रिफिकेशन के थ्रू वो नाइट्राइट में फिर नाइट्रेट में भी चेंज हो जाता है, ये हमने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया। तो ये प्रोसेस हो गया। अब इसके बाद अब आगे का प्रोसेस क्या है कि जब प्लांट में चला गया, प्लांट के अंदर नाइट्रोजन चला गया, किस फॉर्म में, नाइट्रेट के फॉर्म में जा सकता है या फिर अमोनियम आयन के फॉर्म में जा सकता है, दो ही फॉर्म में जा सकता है, ठीक है। तो सपोज कि इस फॉर्म में चला गया, इसके नाइट्रेट के फॉर्म में चला गया प्लांट के अंदर, तो अब उसको कैसे एसिमिलेट किया जाएगा, कैसे प्लांट के अंदर एसिमिलेट किया जाएगा, हम्म, तो वो वाला प्रोसेस अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो क्या है, assimilation of nitrate to nitrite, nitrite to ammonia. मतलब कि अगर नाइट्रेट के फॉर्म में प्लांट के अंदर ये नाइट्रेट नाइट्रोजन चला गया तो अब इसको प्लांट के अंदर चेंज किया जाएगा नाइट्राइट में, नाइट्राइट से फर्दर अमोनिया में चेंज किया जाएगा, क्योंकि अल्टीमेटली इसको इनकॉर्पोरेट होना है अमाइनो एसिड्स में। भाई आ, अगर हम मेजर रोल पे देखें तो जब इस फॉर्म में आएगा तभी ये इनकॉर्पोरेट हो पाएगा, जैसे कि अमाइनो एसिड वगैरह बनते। अल्टीमेट तो गोल यही है ना कि बायोलॉजिकल जो मॉलिक्यूल्स हैं उसमें इसका इन्वॉल्वमेंट है, तभी तो नाइट्रोजन इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, प्रोटीन में इसका इन्वॉल्वमेंट है, तो इसलिए इसको अल्टीमेटली तो सिस्टम में आना है। तो अब ये प्रोसेस कैसे कैसे होता है, जब प्लांट के अंदर नाइट्रोजन इस फॉर्म में चला गया, जब प्लांट के अंदर नाइट्रेट के फॉर्म में नाइट्रोजन को ले लिया गया, तो एक अब अब आया प्लांट का नंबर। अब प्लांट के पास एक एंजाइम पाया जाता है nitrate reductase, जो चेंज करता है नाइट्राइट में, और फर्दर एक और एंजाइम पाया जाता है नाइट्राइट रिडक्टेज, ये चेंज करता है अमोनिया में। अब आपको याद रखना है कि प्लांट के अंदर दो एंजाइम पाए जाते हैं, एक पाया जाता है nitrate reductase और दूसरा पाया जाता है नाइट्राइट रिडक्टेज, जिसको हम लोग शॉर्ट में इसको NR बोलते हैं और इसको शॉर्ट में NiR बोलते हैं, ठीक। तो इस तरह से ये प्रोसेस होता है। ये प्रोसेस जब प्लांट के अंदर सेल में नाइट्रेट चला गया और उसको नाइट्राइट में जब चेंज किया जाता है तो ये रिएक्शन होती है साइटोसोलिक रिएक्शन। और जब ये रिएक्शन होती है तो यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है NADPH की, और यहाँ मीन्स की NADPH utilise होता है और NADP plus के फॉर्म में चेंज हो जाता है। जी कि ये तो साइटोसॉल में हमने रिएक्शन बताई। अब जब दूसरा स्टेप है जहाँ पे नाइट्राइट से नाइ अमोनिया में चेंज किया जा रहा है, तो इस स्टेप के लिए एनर्जी ज़्यादा चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि यहाँ पे दो ऑक्सीजन को पहले तो हटाना है, फिर इसके बाद यहाँ पे तीन मतलब हाइड्रोजन को जोड़ना भी है, तो इसलिए यहाँ पे एनर्जी ज़्यादा चाहिए।
जब कितनी एनर्जी चाहिए, सिक्स रिड्यूसिंग पावर चाहिए, ठीक है। यहाँ पे वन रिड्यूसिंग पावर चाहिए थी, यहाँ पे सिक्स चाहिए, ठीक। और जब सिक्स रिड्यूसिंग पावर चाहिए तो हाई एनर्जी आपको पता है कहाँ मिल सकती है, हाई एनर्जी दो ही जगह मिल सकती है, या तो माइटोकॉन्ड्रिया में मिलेगी या तो क्लोरोप्लास्ट में मिलेगी, ठीक। तो क्योंकि यहाँ पे प्लांट की बात है तो हम लोग यहाँ पे हाई एनर्जी के कंटेक्स्ट में ये एंजाइम, ये रिएक्शन कहाँ होगी, प्लास्टिड में होगी, क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे हमें हाई एनर्जी मिलेगी, हाई रिड्यूसिंग पावर मिलेगा और इस तरह से नाइट्राइट चेंज हो जाएगा अमोनिया में, ठीक। तो ये वाला प्रोसेस हो गया। तो अभी आपको समझ में आया कि किस तरह से प्लांट के अंदर जब नाइट्रेट नाइट्रोजन नाइट्रोजन नाइट्रेट के फॉर्म में चला गया तो जाने के बाद वो नाइट्राइट में चेंज होता है, नाइट्राइट से फिर वो अमोनिया में चेंज होता है। इसके लिए दो एंजाइम की ज़रूरत होती है, NR और NiR, nitrate reductase और नाइट्राइट रिडक्टेज। ये वाला रिएक्शन होता है साइटोसॉल में और ये वाला रिएक्शन होता है प्लास्टिक में। और ये आपको याद रखना है क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कौन सा एंजाइम कहाँ पाया जाता है, कितनी रिड्यूसिंग पावर कहाँ पे यूटिलाइज होते हैं। तो इस तरह से आप प्लांट के अंदर अगर नाइट्रेट के फॉर्म में नाइट्रोजन गया था तो अब उसको किस फॉर्म में चेंज कर दिया गया, अमोनिया के फॉर्म में चेंज कर दिया गया। तो अब ये साइटोसॉलिक रिएक्शन। अब इसके बाद यहाँ पे हमने जैसे ऑलरेडी बताया है कि जो नाइट्रेट है वो एन ए डी पी एच एक इस्तेमाल करता है और इसके बाद नाइट्राइट में और इस फॉर्म में चेंज कर देता है। तो इसके अगर हम लोग स्ट्रक्चर की बात करें, जो ये नाइट्रेट रिडक्टेज एंजाइम है, इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो इसका स्ट्रक्चर देखिए कुछ ऐसा है। इसमें यहाँ पे एक एफ ए डी आपको दिख रहा है, एक बीच में हीम आयरन दिख रहा है, क्योंकि ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए हम आपको यहाँ पे कर दे रहे हैं। हीम आयरन होता है और एक एमओ कोफैक्टर, देखिए फिर से यहाँ पे एक सीओ लिखा है तो इसको आप कोबाल्ट बिल्कुल मत समझिएगा, जैसा हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं कि कोबाल्ट कहीं नहीं होता है, तो ये क्या है, एमओ कोफैक्टर। और इस तरह से ये यहाँ पे एन ए डी पी एच का यूज़, तो यहाँ पे कितने तीन मीन्स की यहाँ पे एफ ए डी तीन कोफैक्टर हैं, एफ ए डी, हीम आयरन और एमओ मीन्स मोलिब्डेनम कोफैक्टर। इसके बाद फर्स्ट, तो इस जो इसको इससे जोड़ता है उसको हिंज फर्स्ट कहते हैं, जो यहाँ पे जोड़ा हुआ है एफ ए डी को हीम आयरन से तो वो हिंज टू होता है, और ये क्या होता है, हिंज वन स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे ये यूटिलाइज करता है एफ ए डी रीजन और इसके बाद यहाँ पे इसको नाइट्रेट से नाइट्राइट में चेंज कर दिया जाता है। और बेसिकली क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का ही फ्लो, क्योंकि यहाँ से क्या मिलेगा, इलेक्ट्रॉन मिलेगा, इलेक्ट्रॉन मिलता है और एक हाइड्रोजन मिलता है और इस तरह से वो फिर नाइट्रेट से नाइट्राइट में चेंज। तो ये क्या है, ये है हमारा nitrate reductase enzyme. Nitrate reductase a dimer, dimer है। द थ्री बाइंडिंग डोमेन कौन कौन से, एफ ए डी, हीम आयरन और MO cofactor. Whose polypeptide sequence are similar to eukaryote एमओ को फैक्टर हीम और F A D. The N A D H, N A D P H होगा, bind at the F A D binding region each subunit and initiate the two electron transfer from the carboxyl terminal. और इस तरह से ये पूरा का पूरा क्या करता है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो यहाँ पे हो जाता है, क्योंकि ये एन टर्मिनल यहाँ पे होगा, यहाँ पे सी टर्मिनल होगा, तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा। तो ये हो गया हमारा क्या, nitrate reductase. अब इसके बाद हम लोग नाइट्राइट रिडक्टेज को देखते हैं। तो नाइट्राइट रिडक्टेज में क्या रिएक्शन होती है, नाइट्राइट रिडक्टेज में नाइट्राइट से अमोनिया में चेंज किया जाता है, और यहाँ पे क्या यूज़ होता है, फेरेडॉक्सिन रिड्यूस्ड यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे एक फेरेडॉक्सिन बाइंडिंग डोमेन पाया जाता है और एक आयरन सल्फर हीम क्लस्टर पाया जाता है, ये दो डोमेन से मिलके बना होता है। और यहाँ पे फिर ये सिक्स रिड्यूसिंग पावर मिलती है और मिलने के बाद ये फिर नाइट्राइट से चेंज कर देता है। नाइट्राइट मूव टू प्लास्टिड, ठीक है, nitrite move to plastid, plastid and get converted rapidly into ammonia. अब क्या होता है कि क्योंकि ये प्रोसेस हमने ऑलरेडी आपको बताया कि प्लास्टिड में क्यों होता है, क्योंकि हाई एनर्जी चाहिए, सिक्स रिड्यूसिंग पावर चाहिए, और हाई एनर्जी चाहने के लिए क्या है, इसको प्लास्टिड में ही तो फोटोसिंथेसिस होता है क्लोरोप्लास्ट में, तो इसीलिए वहाँ पे ही ये एनर्जी मिल पाएगी, इसलिए ये नाइट्राइट कहाँ होता है, प्लास्टिड में मूव करके get converted ammonia and the source of electron reduce ferredoxin से मिलता है, ठीक। तो ये पूरा इस तरह से ये दोनों एंजाइम काम करते हैं। अब एक और इम्पॉर्टेंट कि जब ये काम कर रहे हैं तो ये किस तरीके से आ, मतलब सेल के अंदर ये ऑर्गेनाइज होते हैं, क्योंकि एक आप, एक अगर आप शायद जानते हो कि ये टॉक्सिक होता है, नाइट्राइट क्या होता है, टॉक्सिक होता है। अब कोई भी चीज़ सेल में टॉक्सिक है तो फिर तो अच्छी बात नहीं है, तो ये इस चीज़ को, और प्रोसेस भी डायरेक्ट प्रोसेस है नहीं, डायरेक्ट प्रोसेस है नहीं कि डायरेक्ट इसको नाइट्रेट से अमोनिया में चेंज कर दिया जाए, ऐसा कोई प्रोसेस है नहीं, प्रोसेस नाइट्राइट के ही थ्रू है, तो ये प्रोसेस तो होना ही है। तो जब ऐसा है तो इस इस प्रॉब्लम को कैसे ओवरकम किया, ठीक है। तो यहाँ पे ये पूरा मैकेनिज्म समझाया गया। अब बोला गया कि जैसे कि नाइट्रेट की तो लो टॉक्सिटी होती है, नाइट्रेट तो इतना टॉक्सिक नहीं होता क्योंकि प्लांट रिसीव भी इसी फॉर्म में करते हैं नाइट्रोजन को, लेकिन लेकिन नाइट्राइट तो प्रॉब्लमेटिक है, और नाइट्राइट अमोनिया में तभी चेंज होगा जबकि इस फॉर्म में जाएगा नहीं, तब तक ये इस फॉर्म में चेंज नहीं होगा, और जब तक ये इस फॉर्म में नहीं होगा तब तक प्लांट इसको अपने मीन्स की बायोमोलिक्यूल्स में यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम है। तो अब इस प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट किया गया, हुँ? अब जैसे आप एक एग्जाम्पल लीजिए, मान लीजिए कोई एक्स कंपाउंड है और वो वाई में चेंज होता है और वाई में चेंज होने के बाद जेड में चेंज होता है। अब क्या हो रहा है कि जो ये वाई है ये टॉक्सिक है, वाई जो है वो टॉक्सिक है। तो या तो टॉक्सिक कंपाउंड पहले तो इस एंजाइम की एक्टिविटी कम होनी चाहिए जिससे कि टॉक्सिक कंपाउंड कम बने, और इस एंजाइम की एक्टिविटी इतनी ज़्यादा होनी चाहिए कि जितना भी बने उसको तुरंत जेड में चेंज कर दिया जाए। तो इस तरह से इसको कंट्रोल किया जा सकता है। मीन्स कि बी अगर, सॉरी यहाँ पे वाई होगा, अगर वाई टॉक्सिक है तो क्या हो जाएगा कि एंजाइम फर्स्ट जो है उसकी एक्टिविटी बहुत कम होनी चाहिए एंजाइम टू से, और एंजाइम टू की एक्टिविटी हाई होनी चाहिए। तो मीन्स कि अगर एक्स से वाई बनता है तो वो तो स्लो प्रोसेस हो जिससे कि धीरे धीरे नाइट्राइट बने, और सॉरी जितना भी बने उसको किस में चेंज कर दिया जाए, वाई में चेंज कर दिया जाए, high activity of enzyme two. तो इस तरह से इस मैकेनिज्म को रेगुलेट किया जाता है। तो क्या करा गया नेचर में कि नाइट्राइट क्योंकि लो टॉक्सिटी शो करता है और NR को टाइट रेगुलेट कर दिया गया। टाइट रेगुलेट मैकेनिज्म मतलब कि इसकी एक्टिविटी को रेगुलेटरी मैकेनिज्म के थ्रू कम, इसकी एक्टिविटी कम रहेगी तो कम नाइट्राइट बनेगा, और नाइट्रेट की टॉक्सिटी हाई है तो इसका जो एन I R one है, मतलब N I R means nitrite reductase है, इसको एबेंडेंट कर दिया गया। एबेंडेंट मतलब कि बहुत ज़्यादा कर दिया, मीन्स कि अगर थोड़ा सा भी वाई बनेगा तो उसको जेड में चेंज कर दिया जाएगा क्योंकि हमने इस एंजाइम को एबेंडेंट कर दिया। तो अब देखिए यहाँ पे ठीक वैसा ही चीज़ हो, नाइट्रेट क्योंकि लेस टॉक्सिक है तो अगर ये क्योंकि और इसी से हमें अल्टीमेटली प्लांट यही रिसीव कर रहे हैं तो इसको वैक्यूल में भी कुछ टाइम के लिए स्टोर करके रख दिया जाता है अगर इसकी ज़रूरत नहीं। अगर ज़रूरत है तो वापस ये वैक्यूल से बाहर आ जाता है साइटोसॉल में। साइटोसॉल में आता है, आने के बाद साइटोसॉल में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, nitrate reductase. हमने बताया था क्योंकि इसको एक रिड्यूसिंग पावर चाहिए, उतनी एनर्जी साइटोसॉल में मिल सकती है। तो क्या होता है कि साइटोसॉल में ये वाली रिएक्शन हुई, नाइट्राइट बन गया। अब नाइट्राइट बना तो पहले तो nitrate reductase को टाइट रेगुलेट करके इसका एक तो मीन्स लेवल भी कम रखा गया कि कम nitrate reductase बने, तो जब कम रहेगा तो नाइट्राइट कम बनेगा। और इसके बाद इसका जो एंजाइम टू है, अब ये नाइट्रेट क्या होता है, नाइट्राइट क्या होता है, ट्रांसफर करता है कहाँ पे, क्लोरोप्लास्ट में, प्लास्टिड में जाता है, और प्लास्टिड में पाया जाता है N I N I R enzyme, और इस एंजाइम को अबेंडेंट कर दिया गया, बहुत ज़्यादा कर दिया गया, तो फिर एफिशिएंटली नाइट्राइट को चेंज कर दिया जाता है अमोनिया में। तो इस तरह से टॉक्सिटी भी नहीं हो पाती है और ये क्या होता है, अमोनिया का फॉर्मेशन भी होता है। तो यहाँ पे और ये जो नाइट्रेट प्लांट लेते हैं वो एक सिम्पोर्टर होता है, नाइट्रेट का सिम्पोर्टर होता है। जब सॉइल में भाई हमने डाल दिया नाइट्रेट या सॉइल से ही प्लांट ले रहे हैं, ठीक है, प्लांट ले रहे हैं तो किसके थ्रू लेते हैं कि इसके पास नाइट्रेट ट्रांसपोर्टर होता है, ठीक है, नाइट्रेट ट्रांसपोर्टर जो कि सिम्पोर्टर होता है, सिम्पोर्टर होता है जो किससे कोड होता है भाई, ट्रांसपोर्ट है तो N T N R T one N R T two gene family से ट्रांस मीन्स कोड किया जाता है। तो नाइट्रेट प्लांट के अंदर किसके थ्रू आता है, सिम्पोर्टर के थ्रू आता है, और उसको किससे कोड किया जाता है, gene family N R T one N R T two gene family से कोड किया जाता है।
और इस तरह से फिर नाइट्रेट अंदर आया। अंदर आने के बाद अगर ज़रूरत है तो फिर ये नाइट्राइट में चेंज होकर अमोनिया में चेंज हो जाएगा और फिर आगे चल के ग्लूटामिन में इंक्लूड होगा। अभी हम आगे बताएंगे अमोनिया assimilation इसको कैसे भी होगा बताएंगे इसके बाद। और अगर नहीं ज़रूरत है तो वैक्यूल में स्टोर हो जाएगा। तो इस तरह से इस पूरे प्रोसेस को टाइट रेगुलेट किया जाता है कि नाइट्राइट nitrate reductase को लेस मीन्स एबंडेंट कर दिया गया है और नाइट्राइट रिडक्टेस को एबंडेंट कर दिया गया है, जिससे कि क्या हो जाएगा कि एफिशिएंटली नाइट्राइट चेंज हो जाएगा अमोनिया में, लेकिन नाइट्रेट स्लो चेंज होगा नाइट्राइट में। तो इस तरह से सेल में नाइट्राइट की टॉक्सिटी नहीं हो पाएगी। हम लोग यहाँ पे आगे देखते हैं कि कैसे कैसे रेगुलेशन होता है। Nitrite is toxic to plant, nitrite toxic होता है प्लांट को। N I R is abundant where N R is rate limiting, ठीक है, ये भी बात आप समझ गए कि NiR को बहुत एबंडेंट कर दिया जाता है, NR को रेट लिमिटिंग कर दिया जाता है। N R is regulated at transcriptional level, मतलब कि NR को ट्रांसक्रिप्शनल लेवल पे रेगुलेट किया जाता है कि ट्रांसक्रिप्शन ही ना हो तो फिर NR कैसे बनेगा। Nitrate assimilation is favoured during light period to ensure NIR reaction, क्योंकि जो NIR reaction होती है इसलिए, क्योंकि देखिए NIR reaction कहाँ हो रही है, प्लास्टिड में हो रही है, ठीक है, NIR reaction कहाँ हो रही है, प्लास्टिड में हो रही है। और प्लास्टिड में मीन्स एनर्जी, क्योंकि रिड्यूसिंग पावर चाहिए, सिक्स रिड्यूसिंग पावर चाहिए, और तो six reducing power day time में ज़्यादा मिलेंगी, डे टाइम में मिलेंगी तभी तो ऐसा काम हो पाएगा। तो इसीलिए क्योंकि ये वाली रिएक्शन ज़्यादा फेवर्ड किस कंडीशन में होगी, लाइट पीरियड में, क्योंकि NIR reaction जिससे श्योर हो, नहीं तो पता चला कि प्लास्टिड में रिएक्शन डार्क में हो रही है और डार्क में रिड्यूसिंग पावर ही नहीं है, तो फिर नाइट्रेट नाइट्राइट टॉक्सिटी क्रिएट हो सकती है। तो इसीलिए इस रिएक्शन को इंश्योर ज़्यादा फेवर्ड किस कंडीशन में होती है, लाइट पीरियड में, जिस समय क्लोरोप्लास्ट एफिशिएंटली बना रहा है रिड्यूसिंग पावर, तो वहाँ पे कमी तो होगी नहीं, तो तुरंत तुरंत नाइट्राइट किस में चेंज कर दिया जाएगा, अमोनिया में चेंज कर दिया जाएगा। The N R is regulated at post transcriptional level, means कि NR की NR क्योंकि इतना लिमिटिंग किया जाता है कि उसको ट्रांसक्रिप्शन लेवल पे भी रेगुलेट किया जा सकता है, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल लेवल पे भी, कि अगर वो ट्रांसक्रिप्शन हो भी गया तो एक फोर्टीन थ्री थ्री प्रोटीन होती है जो कि इसको पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल लेवल पे भी रेगुलेट करती है, और इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस को रेगुलेट किया जाता है। जो हमने आपको बताया कि ये जो अमोनिया और नाइट्रेट का अपटेक होता है, तो उसके लिए हमने जैसे बताया कि जो सपोज नाइट्रेट का अपटेक होता है वो सिम्पोर्टर के थ्रू होता है, हमने अभी आपको बताया था ना सिम्पोर्टर के थ्रू, तो ये सिम्पोर्टर का स्ट्रक्चर बना हुआ है, सिम्पोर्टर के थ्रू हो रहा है, और इसमें एटीपी का यूटिलाइजेशन यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे हमने दिखाया ना सिम्पोर्टर, यहाँ पे एटीपी किस तरह से मीन्स यूटिलाइज हो रही है सिम्पोर्टर में। अब इसके बाद यहाँ पे आप देखिए कि अगर अगर सपोज अमोनिया के फॉर्म में गया, वैसे तो किस फॉर्म में जाता है नाइट्रेट फेवरेबल क्या है प्लांट के लिए, यही फॉर्म फेवरेबल है यूज़ करने के लिए, लेकिन ना अमोनिया के फॉर्म में भी प्लांट यूज़ कर सकते हो। तो जब अमोनिया के फॉर्म में जाता है तो किस फॉर्म में लिया जाता है, तब ये एंटीपोर्टर के फॉर्म में। तो ये आपको याद रखना कि जब अमोनिया के फॉर्म में जाता है तो एंटीपोर्टर के एंटीपोर्टर होता है उसके थ्रू जाता है, और जब नाइट्रेट के फॉर्म में जाता है तो सिम्पोर्टर के थ्रू। इतना तो आप लोग समझ गए। अब अमोनिया तो चलिए बन गया प्लांट के अंदर, अब आगे प्लांट क्या करेंगे, अब आगे प्लांट एसिमिलेट करेंगे अमोनिया को, तो उस प्रोसेस को कहा जाता है अमोनिया एसिमिलेशन। अब आगे वो क्या करने वाले हैं, अमोनिया बन गया, ठीक है। अब अमोनिया बना तो अब इस अमोनिया को वो किस तरह से यूटिलाइज करेंगे, प्लांट अमोनिया को ग्लूटामेट के साथ रिएक्शन कराते हैं और ग्लूटामिन में चेंज कर देते हैं। उसके लिए एक एंजाइम होता है जीएस। कौन सा एंजाइम होता है, जीएस, जिसका नाम होता है ग्लूटामेट सिंथेज, और दूसरा है glutamine glutamine two oxoglutarate amino transferase. दो एंजाइम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, दो तरह के एंजाइम होते हैं, एक होता है गोगैट और दूसरा होता है जीएस। तो यहाँ पे आप गोगैट देख रहे हैं और एक जीएस देख रहे हैं। तो पहले किस तरह से ये दोनों कोऑर्डिनेट करके, मीन्स कि जो अमोनिया बना है इसको एक अमीनो ट्रांसफरेज रिएक्शन, इसमें अमीनो ही तो ग्रुप मिलेगा और क्या मिलेगा, अमोनिया से क्या मिल सकता है, अमीनो ग्रुप मिल सकता है। और किसी भी अमाइनो एसिड के लिए अमीनो ग्रुप कितना इंपॉर्टेंट है आपको पता है, क्योंकि वो तो उसका स्केल्टन ही अमीनो ग्रुप, उसके स्केल्टन में ही अमीनो ग्रुप होता है। तो क्या हो रहा है, अब ये सब तो मेटाबोलाइट्स है, ये सब तो मिलेंगे ही प्लांट के अंदर, ग्लूटामेट ये सब मिल रहा है, ठीक। तो अमोनिया ग्लूटामेट से रिएक्शन करके ग्लूटामेट सिंथेज एंजाइम की प्रेजेंस में ग्लूटामिन बनाया। ये ग्लूटामिन फर्दर ग्लूटामेट में चेंज होके अपना अमीनो ग्रुप दे देगा और ये अल्फा कीटोग्लूटरेट को चेंज कर देगा, ग्लूटामेट में चेंज कर देगा। फिर फर्दर ये एक्सपोर्ट होके, मतलब इसी तरीके से रिएक्शंस होते रहेंगे। तो जीएस और गोगैट ये दोनों एंजाइम जो लिखे हैं, ग्लूटामेट सिंथेज और ये गोगैट का पूरा नेम लिखा हुआ है, ये दोनों एंजाइम क्या करते हैं, आर नोडुलिन प्रोटीन। अब ये नोडुलिन प्रोटीन कौन बनाता था, प्लांट। अब देखिए नोडुलिन नोडुलिन प्रोटीन में क्या क्या बना, नोडुलिन प्रोटीन में एक तो लेग हीमोग्लोबिन बना। प्लांट ने क्या क्या बनाया nitrogen fixation के प्रोसेस में, लेग हीमोग्लोबिन बनाया था। अब दूसरा क्या बनाया, ये दो एंजाइम बनाए, कौन कौन से, जीएस और गोगैट, ठीक है। तो GS and GOGATs are nodulin protein that expressed high level in host cytoplasm of infected cell outside pre bacteroid membrane, ठीक है। जो बैक्टीरॉइड मेम्ब्रेन मतलब कि जो इन्फेक्टेड सेल्स होती हैं, जो इन्फेक्टेड सेल्स होती हैं किससे, बैक्टीरॉइड से जिनसे इन्फेक्शन हुआ था, उनमें ये वाले एंजाइम बनने लगते हैं। अब ये एंजाइम बन के फिर आगे इस तरह से पूरा प्रोसेस करते हैं। तो इसको, इस साइकिल को कहा जाता है GS GOGAT cycle, GS GOGAT cycle. अब इसमें क्या हो रहा है, इतना समझ में आ रहा है आप लोगों को, इतना समझ में आ रहा है?
अब देखिए यहाँ पे ये अमोनियम आयन है, ये अमोनियम आयन ग्लूटामेट से मिला, ठीक है, ग्लूटामेट से इसने रिएक्शन कराया, रिएक्शन कराने के बाद ग्लूटामिन बनाया, ठीक। अब जब ग्लूटामेट से ग्लूटामिन बनता है तो इसके पास एक N H two group add हो जाता है, यहाँ पे एटीपी का यूटिलाइजेशन। फिर फर्दर क्या होता है, ये ग्लूटामिन, ये ग्लूटामिन ग्लूटामेट में फिर से चेंज हो सकता है, और जब ये ग्लूटामेट फिर से चेंज होगा तो ये क्या करेगा, जो एस्पार्टेट होता है, एस्पार्टेट के पास एक सी ओ एच ग्रुप पाया जाता है, वो सी ओ एच ग्रुप चेंज हो जाता है C O N H two group में, ठीक है। तो अब ये एस्पार्टेट से बन जाएगा एस्पेराजिन। देखिए कैसे अमाइनो ग्रुप ट्रांसफर हो रहा है, यहाँ पे अभी अमाइनो ग्रुप आ गया, एस्पार्टेट से एस्पेराजिन बन गया, ठीक है, सारे अमाइनो एसिड्स हैं आपको पता है। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्या हो सकता है कि ये अल्फा कीटोग्लूटरेट तो मिलेगा ही सिस्टम में, है ना, लिविंग सिस्टम में ये तो पाया ही जाता है। अब ये क्या करेगा, फेरेडॉक्सिन को यूज़ करके फर्दर अल्फा कीटोग्लूटरेट को ग्लूटामेट में चेंज करेगा और फिर ये यहाँ पे ग्लूटामेट में चेंज हो गया। तो इस तरह से यहाँ पे क्या हो रहा है, आप क्या देख पा रहे हैं कि यहाँ पे फॉर्मेशंस हो रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट, या अमाइनो ग्रुप्स का ट्रांसफ़र हो रहा है और इस तरह से अलग अलग अमाइनो एसिड्स बन रहे हैं, जैसे एस्पेराजीन बन गया, एस्पार्टेट से एस्पेराजीन बन गया, फिर ग्लूटामिन बन गया। तो ये सारा, ये इसको बोलते हैं अमोनिया एसिमिलेशन, और इसके लिए दो एंजाइम की ज़रूरत होती है, जीएस और गोगैट। तो यहाँ पे, यहाँ पे हमें जीएस की ज़रूरत होती है, यहाँ पे हमें जीएस की ज़रूरत होती है और यहाँ पे हमें गोगैट की ज़रूरत होती है, ठीक इस जगह पे। तो इस तरह से ये पूरा साइकिल हो, समझ में आए बात। तो ये होता है एसिमिलेशन। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे देखते हैं effect of CO2 on nitrogen. क्या होता है कि CO2 का इफेक्ट क्या होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन। तो जब एलिवेटेड ऑक्सी CO2 का लेवल होता है प्लांट के अंदर, तो उस समय क्या होता है कि nitrogen fixation की एफिशिएंटी, एफिशिएंसी बढ़ जाती है। Significance to plant growth, nitrogen metabolism is found to be affected under elevated, elevated CO2 environment. अगर एनवायरनमेंट में CO2 का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, further the ability of biological fixation is found to be sensitive to elevated CO2 level. An increase in nitrogen fixation at elevated CO2 level could result from increase in nodule size, nodule number per plant, increase in specific nitrogenase activity, that is the amount of nitrogen per, uh, unit nodule and time. However, stimulation of nitrogen fixation by elevated CO2 can be limited by available of other essential elements, molybdenum, iron required for the nitrogenase.
मतलब ये यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जब एलिवेटेड CO2 का लेवल होता है तो आप समझिए कि अगर एलिवेटेड CO2 का लेवल हो तो उस समय एनर्जी ज़्यादा मिलेगी, भाई CO2 fix होगी, ज़्यादा एनर्जी मिलेगी, ज़्यादा एनर्जी मिलेगी तो भाई नोड्यूल्स का फॉर्मेशन है, प्लांट के में नंबर ऑफ नोड्यूल्स ज़्यादा बनेंगे क्योंकि एनर्जी मिल रही है। तो इसलिए ऐसा माना गया है कि एलिवेटेड CO2 के कॉन्सेंट्रेशन, जब एलिवेटेड CO2 concentration होता है तो उस समय nitrogen fixation बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होता है। हम्म, ये ऐसी स्टडीज़ की गई हैं, अभी बहुत ज़्यादा बुक्स में आपको ये चीज़ नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ ऐसी स्टडीज़ की गई हैं तो उसमें ये देखा गया है कि एलिवेटेड CO2 के कॉन्सेंट्रेशन पे ये देखा गया है कि nitrogen fixation ज़्यादा होता है और ऐसे इन्वायरमेंट में जहाँ पे CO2 का लेवल एलिवेटेड है वहाँ पे देखा गया कि उन प्लांट्स में नोड्यूल के साइज़ भी बड़े थे, नोड्यूल्स के नंबर भी बड़े थे, नाइट्रोजनेज एंजाइम का भी स्पेसिफिक एक्टिविटी भी इंक्रीज थी। और ये देखा गया कि अगर, अगर हम CO2 को लिमिटेड करते हैं तो भी नाइट्रोजन फिक्स मीन्स क्या होता है, लिमिटेड हो सकता है, या फिर अगर हमने CO2 का लेवल तो इंक्रीज कर दिया लेकिन अगर हम MOFE protein को मीन्स सॉरी MOFE metals को, एसेंशियल एलिमेंट्स को अगर हम घटा दें तो फिर उस एलिवेटेड CO2 का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि मेन तो कंपोनेंट नाइट्रोजनस एंजाइम के लिए क्या है, MOFE है। अगर ये रहेंगे तभी तो नाइट्रोजन, क्योंकि आयरन प्रोटीन और MOFE तो मेन कंपोनेंट है, तो इसलिए इसकी तो रिक्वायरमेंट बहुत एसेंशियल है कि ये तो होना ही चाहिए। फिर एलिवेटेड CO2 का लेवल भी हम, ठीक, तो हम लोगों ने ऑन the whole पूरा nitrogen fixation पढ़ा। ठीक, पूरे nitrogen fixation में हम लोगों ने क्या देखा कि biological nitrogen fixation के प्रोसेस में क्या होता है, हमें जो मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन होता है उसको अमोनिया में चेंज करना होता है, किसके थ्रू, प्रोकैरियोट मीन्स बैक्टीरिया के थ्रू होता है, सिम्बायोटिक हो सकता है या फिर कुछ फ्री लिविंग बैक्टीरिया भी कर सकते हैं। जब ऐसा प्रोसेस होता है तो एक मल्टी सेलुलर कॉम्प्लेक्स की जरूरत पड़ती है, वो क्या होता है, नाइट्रोजनेज होता है। नाइट्रोजनेज के पास दो सब यूनिट होती हैं, एक डाई नाइट्रोजनेज रिडक्टेज होता है, दूसरा क्या होता है, डाई नाइट्रोजनेज। ये दोनों मिला के एक कॉम्प्लेक्स बनाती हैं जो कि जिसको हम लोग बोलते हैं नाइट्रोजनेज कॉम्प्लेक्स, और ये फिक्स करता है नाइट्रोजन। ठीक, नाइट्रोजनेज कॉम्प्लेक्स किसके लिए सेंसिटिव होता है, ऑक्सीजन के लिए सेंसिटिव होता है। तो हेट्रोसिस्ट है, सिम्बायोटिक नोड्यूल्स हैं, ये सारे क्या प्रोवाइड करते हैं, ऑक्सीजन फ्री इन्वायरमेंट प्रोवाइड करते हैं, और इसके थ्रू हम नाइट्रोजन को एसिमुलेट मतलब फिक्स कर सकते हैं, और फिर अल्टीमेटली नाइट्रोजन को अमोनिया के फॉर्म में ला के एसिमुलेट कर दिया जाता है ग्लूटामेट में। और इस तरह से ये पूरा nitrogen fixation कैसे हुआ, उसका प्लांट में कैसे वो एंट्री लिया, फिर प्लांट में उसको कैसे ग्लूटामेट में चेंज कर दिया गया, ये सारा चीज़ आप लोगों ने देख लिया। Which of the following enzyme of nitrogen metabolism is located in, तो सिंपल आपको याद करना है, है ना। तो याद करने वाली चीज़ें तो आपको पता है कि प्लास्टिड में कौन सा एंजाइम पाया जाता था, सेकंड nitrite reductase, क्योंकि उसको क्या चाहिए, ज़्यादा रिड्यूसिंग पावर चाहिए, सिक्स रिड्यूसिंग पावर चाहिए, वो कहाँ मिलेगी हमें, प्लास्टिड में मिलेगी, तो हमारा क्या हो जाएगा, nitrite reductase. क्या है, nitrate reductase is an important enzyme for nitrate assimilation. Given below are some statement on nitrate reductase enzyme. Nitrate reductase के रेफरेंस में कुछ हमें क्या दिए गए हैं स्टेटमेंट। नाइट्रेट, अब हम लोग पहले तो nitrate reductase का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। ठीक, ये है nitrate reductase हमारा। अब हमें इसी का, इसी के रेफरेंस में चीज़ें बता। तो पहला यहाँ पे क्या, nitrate reductase of higher plant is composed of two identical sub unit. हाँ, एक बात कि वहाँ पे जो वो आपने देखा वैसा ही एक सब यूनिट और बनेगा, वैसा ही एक सब यूनिट और बनेगा, तब वो काम करेगा, अकेले नहीं काम कर सकता। तब आपने हम यहाँ पे एक ही दिखाया, जो आप ये देख रहे हैं कि जैसा एक सब यूनिट है ऐसा ही एक सब यूनिट और जुड़ेगा तब ये वर्क करेगा, लेकिन दोनों का फंक्शन सेम, दोनों ही सब यूनिट का फंक्शन सेम रहेगा। अब इसके बाद यहाँ पे हम लोग nitrate reductase and enzyme, the nitrate reductase of higher plant is composed of two identical sub, ये हमारा ट्रू हो गया। इसके बाद फिर one sub unit of nitrate reductase contain three prosthetic group, three prosthetic group भी होते हैं, ये भी ट्रू हो गया, है ना। एफ ए डी, हीम आयरन बताया था ना अभी। इसके बाद one of the prosthetic group attach to both sub unit is heme, F A D, और यहाँ पे देखिए इस स्ट्रक्चर में देखिए किस तरीके से दोनों हीम से जुड़े हुए हैं, ठीक। एफ ए डी और एम ओ जो को फैक्टर है वो हीम से जुड़े हुए हैं, ठीक, तो ये भी हमारा सही हो गया। One of the prosthetic group complex with pterin, तो टेरिन तो हम लोगों ने कहीं देखा, ठीक है, टेरिन तो हम लोगों ने, और मैग्नीशियम भी नहीं कहीं देखा, तो इसलिए हमारा स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फर्स्ट सही। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं the symbiotic nitrogen fixation in legume nodules involve complex interaction between rhizobium and legume roots. This complex interaction is governed by. तो पहला यहाँ पे दिया है, पहला दिया हुआ है कि integration of symplasmid of rhizobium in the root nuclear genome. क्या ऐसा कोई हम लोगों ने इतना अभी पूरा प्रोसेस देखा बैक्टीरियाइड का फॉर्मेशन, क्या हम लोगों ने ऐसा देखा कि जो बैक्टीरिया है उसका जो डीएनए है वो प्लांट के डीएनए में जाके इंटीग्रेट हुआ तब कुछ ऐसा हुआ? ऐसा तो हम लोगों ने कहीं नहीं देखा है ना, तो इसलिए ये तो हमारा फॉल्स हो जाए।
Sensing of plant flavonoids by rhizobia, तो प्लांट्स में जो फ्लेवोनॉइड्स रिलीज होते हैं उसको राइजोबिया सेंस करता है, तो ये ट्रू है। Activation of nod gene in rhizobia, nod gene का भी एक्टिवेशन कहाँ होता था, राइजोबियम में होता था, तो ये भी ट्रू है। Activation of nodulin gene in legume roots, हमने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि नोडलिन प्रोटीन कहाँ बनती है, प्लांट में बनती है, तो फिर ये भी हमारा सही। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा क्या सही हो गया, बी सी एंड, ठीक है, बी सी एंड। अब नेक्स्ट देखते हैं कि biological nitrogen fixation के मीन्स कंटेक्स्ट में यहाँ पर दिया था only member of plant kingdom many bacteria have capability of biological nitrogen reduction, ठीक है, नाइट्रोजन रिडक्शन की कैपेबिलिटी सिर्फ किस में पाई जा रही है, बैक्टीरिया में। इतने बड़े प्लांट किंगडम होने के बावजूद भी बैक्टीरिया के अंदर biological nitrogen fixation या नाइट्रोजन को रिड्यूस करने की capability. In this regard following statement are given. Nitrogen is normally taken by plant in their fully oxidized form but need to be reduced before incorporation in organic. ये बात सही है कि नहीं कि नाइट्रोजन को जब प्लांट लेते हैं तो फुल्ली ऑक्सीडाइज फॉर्म में ले सकते हैं। फुल्ली ऑक्सीडाइज फॉर्म क्या है, नाइट्रेट है, ठीक है, नाइट्रेट फुल्ली ऑक्सीडाइज फॉर्म, इस फॉर्म में प्ला, प्लांट ले सकते हैं। दिया था ना उनके पास, हमने बताया था ना सिम्पोर्टर है, तो उसके थ्रू ये ले सकते हैं। From but need to be reduced, लेकिन उनको अपने ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में इनकॉर्पोरेट करने से पहले उनको क्या होना होता है, रिड्यूस्ड होना होता है अमोनियम के फॉर्म में। और ये प्रोसेस कराने के लिए कौन था, NR और NiR, है ना। नाइट्रेट से क्या चेंज हो गया था, नाइट्राइट में, नाइट्राइट से अमोनिया में चेंज किसने कराया था, इन्होंने कराया था। तो ये वाला स्टेटमेंट तो हमारा राइट है। फिर इसके बाद conversion of oxidised nitrogen into reduced nitrogen need energy in the form of this. आप ये बताइए, कोई चीज़ ऑक्सीडाइज है, सपोज कि ये ऑक्सीडाइज फॉर्म है नाइट्रोजन, अब इसको हमें रिड्यूस्ड फॉर्म में बदलना है, ठीक, तो ठीक है, conversion of oxidise nitrogen into reduced nitrogen need energy, energy की ज़रूरत है, लेकिन एनर्जी किस फॉर्म में रहेगी, इस फॉर्म में रहेगी नहीं, एनर्जी रहेगी इस फॉर्म में। सिर्फ पूरा का पूरा सेंटेंस है ये, सिर्फ यहाँ पे ये लिख दिया गया है, इस फॉर्म में रहेगी। इस फॉर्म, ये तो यूटिलाइज्ड फॉर्म है, ये तो यूज़ हो चुका है ऑलरेडी, लेकिन जब इस फॉर्म में रहेगी तब ये कन्वर्जन पॉसिबल, तो इसलिए ये हमारा रॉन्ग हो गया। The metal associated with enzyme nitrate reductase is magnesium, तो ऐसा तो हमने बताया नहीं, अभी nitrate reductase का हम लोगों ने स्ट्रक्चर देखा, वहाँ मैग्नीशियम का कहीं इन्वॉल्वमेंट नहीं था, तो ये भी रॉन्ग हो गया। Nitrate reduction take place in cytoplasm, ठीक है, cytoplasm, where nitrite reduction take place in chloroplast. ये सही है, नाइट्राइट रिडक्शन ये हमने बताया था कि NR कहाँ पाया जाता है, साइटोप्लाज्म में, ये वाली रिएक्शन साइटोप्लाज्म में होती है, और NiR वाली रिएक्शन कहाँ होती है, प्लास्टिड में होती है। तो अब क्या हो गया इसके अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन हो गया ए एंड ठीक। तो ये आपको ध्यान तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना। इस वाले क्वेश्चन, इस वाले स्टेटमेंट में बहुत से लोग कंफ्यूज हो, ठीक, इस वाले स्टेटमेंट में ये कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट है कि अगर आप ये ध्यान ना दें कि ये इस फॉर्म में लिखा है, भाई आपने तो NADPH दिमाग में रखा है, अगर आप ये ना ध्यान दें कि ये इस फॉर्म में लिखा है तो आ, ये पूरा का पूरा सेंटेंस सही है, बस सिर्फ इसमें ये गलत लिखा गया है, ठीक, इसलिए ये चीज़ें आपको बारीकी से ध्यान रखना। Experiment to show that biogeochemical cycle in nitrogen fixing vines were grown in plot under normal level of CO2। एक प्लांट, भाई एक प्लांट ऐसा लिया गया जिसको कि नॉर्मल CO2, ठीक है, नॉर्मल CO2 के कॉन्सेंट्रेशन में ग्रो कराया, उसको हमने कंट्रोल नाम दे दिया, उसको हमने क्या नाम दे दिया, कंट्रोल नाम। एंड अंडर आर्टिफिशियली एलिवेटेड दूसरा प्लांट लिया गया जिसमें कि हमने CO2 का कॉन्सेंट्रेशन आर्टिफिशियली बढ़ा दिया है, तो उसको दिया गया एक्सपेरिमेंटल प्लांट, ठीक है, एक्सपेरिमेंटल प्लांट कह दिया गया। Elevated CO2 level experimental. Effect of elevated CO2 level on nitrogen fixation was measure over period of seven year. अब इसके बाद इन दोनों ही प्लांट को बाद में मेजर किया गया, कब, सात साल बाद। And concentration of iron and molybdenum in leaves of these plant were quantified at the end of study. और जब पूरी स्टडी हो गई तो फिर इसके बाद उसमें मोलिब्डेनम और आयरन का कॉन्सेंट्रेशन भी लीव्स में देखा गया, ठीक। तो इस तरीके से ये पूरे एक्सपेरिमेंट डिज़ाइन किया गया। क्या एक्सपेरिमेंट डिज़ाइन किया गया कि दो प्लांट लिए गए, दो प्लांट, एक सपोज मान लीजिए कोई एक्स प्लांट था, एक वाई प्लांट था। एक्स प्लांट में CO2 means normal level पे थी, वाई प्लांट में CO2 क्या थी, एलिवेटेड थी, ठीक है। तो इसको नॉर्मल या कंट्रोल प्लांट हम कह सकते हैं, ये एक्सपेरिमेंटल प्लांट। फिर सेवन ईयर्स के बाद, सेवन ईयर्स के बाद क्या देखा गया, मेज़र किया गया nitrogen fixation को दोनों प्लांट में, और क्या मेज़र किया गया, मोलिब्डेनम और आयरन का कॉन्सेंट्रेशन कहाँ पे, लीव्स में। ये एक्सपेरिमेंट किया गया और फिर ये प्लॉट बना के दिए गए, ठीक। अब इन प्लॉट्स में देखिए, इन प्लॉट्स में क्या हम देख रहे हैं कि ये लिखा हुआ है एलिवेटेड CO2 का concentration, effect of CO2 elevated concentration, और मतलब कि एलिवेटेड CO2 का इफेक्ट nitrogen fixation पे, nitrogen fixation पे CO2 का कॉन्सेंट्रेशन, और ये ईयर लिखे हुए, ठीक है, ये ईयर लिखे हुए। तो जब स्टार्टिंग में एलिवेटेड CO2 का कॉन्सेंट्रेशन, यहाँ पे आप क्या समझ रहे हैं कि CO2 का कॉन्सेंट्रेशन एलिवेटेड है, जब ये इतना एलिवेटेड है मतलब इतना ज़्यादा है, और उस समय nitrogen fixation सबसे ज़्यादा हो रही है। इसके बाद जैसे जैसे दिन बढ़ते जा रहे हैं, सेवन ईयर्स यहाँ पे देखिए हो रहे हैं, धीरे धीरे क्या आप देख रहे हैं कि नाइट्रोजन का फिक्सेशन रेट और क्योंकि CO2 का कॉन्सेंट्रेशन भी मीन्स लो होने के साथ साथ nitrogen fixation भी कम हो रहा है। इसके बाद दूसरे एक्सपेरिमेंट में क्या मतलब कि फिर उसी का एक प्लॉट बनाया गया, उसमें लीव्स में आयरन और मोलिब्डेनम का कॉन्सेंट्रेशन देखा गया। तो जो ये ये वाला जो प्लांट आपको दिख रहा है, जो मतलब ये वाला बार दिख रहा है, ये बार डायग्राम है। जब आप रिसर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको इस तरह के ग्राफ बनाने होंगे, एक बार डायग्राम होता है, एक लाइन डायग्राम होता है। तो ये जो बार डायग्राम है, इस इससे मेजरमेंट करके क्या देखा गया है कि मोलिब्डेनम और आयरन का कॉन्सेंट्रेशन। तो जो ये ये वाले जो ब्लॉक दिख रहे हैं, ये शो कर रहे हैं कि ये कंट्रोल प्लांट है, मतलब कि जिसमें हमने एलिवेटेड CO2 concentration नहीं दिया गया था। ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है ये एक्सपेरिमेंटल प्लांट है, एक्सपेरिमेंटल प्लांट। तो क्या हम देख पा रहे हैं कि आयरन का कॉन्सेंट्रेशन, मोलिब्डेनम का कॉन्सेंट्रेशन, दोनों का कॉन्सेंट्रेशन मीन्स कि जो नॉर्मल प्लांट जिसमें हमने एलिवेटेड CO2 नहीं दिया था, दोनों ही केस में दोनों का कॉन्सेंट्रेशन इनसे कम है, ठीक है, आयरन का भी मोलिब्डेनम का लीव्स में। तो लीव्स में अगर कॉन्सेंट्रेशन इसका कम है मोलिब्डेनम और आयरन का, मतलब एलिमेंट्स का कॉन्सेंट्रेशन कम है, तो इसका मतलब कि ये मोलिब्डेनम आयरन कहीं ना कहीं यूज़ हुए होंगे। कहाँ यूज़ होंगे? नाइट्रोजनेज एंजाइम में यूज़ हुए होंगे। तो इसका मतलब नाइट्रोजनेज का भी काम पड़ा होगा तभी इसको यूज़ किया गया होगा। अब इतनी, ये तो एक्सपेरिमेंट है। अब इसमें इन्हीं को देखते हुए ये बताना है which one of the following inference can not, अब यहाँ पे ये आपको ध्यान रखना है, ये कह रहा है can not, can not be made from above experiment, मतलब कि जो ऊपर का एक्सपेरिमेंट किया गया उसको ध्यान में रखते हुए आप कौन सी ऐसी चीज़ें जो कि नहीं हो सकती, आपको ये बताना है। अब पहला statement, decreasing rate of nitrogen fixation correlate with decreased level of leaf iron and molybdenum two micronutrient essential for N fixation. क्या बोल रहा है कि अब, अब इसमें पूछा गया कि can not और क्या हो सकता है, तो ये हम लोग देख लेते हैं कि अगर nitrogen fixation का रेट डिक्रीज हो रहा है, decrease level of iron and molybdenum, मतलब कि अगर हम लोग अगर हम लोग यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सपोज कि आ, हमने nitrogen fixation रेट डिक्रीज हो रहा है, तो उस समय अगर लीफ में हम आयरन और मोलिब्डेनम का कॉन्सेंट्रेशन देखेंगे माइक्रोन्यूट्रिएंट का, तो उनका जो एसेंशियल एलिमेंट है उनका भी तो कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगा, कम होगा। Decreased rate of nitrogen fixation correlate, correlate with decreased level of leaf iron and molybdenum, two micronutrient essential for nitrogen fixation. कि अगर मोलिब्डेनम और नाइट्रोजन का कॉन्सेंट्रेशन कम हो तो उसके साथ साथ nitrogen fixation भी कम हो सकता है, ये एक कोरिलेशन हो सकता है, इनके बीच में एक कोरिलेशन हो सकता है। तो पहला तो ये तो हमारा ट्रू है कि अगर मोलिब्डेनम आयरन ना हो कॉन्सेंट मतलब एनवायरनमेंट में, तो उस केस में क्या होगा कि उतना नाइट्रोजनेज नहीं बनेगा तो nitrogen fixation का रेट कम हो जाएगा। And initial exposure of elevated CO two increase nitrogen fixation by this plant, मतलब कि जब आप देखिए स्टार्टिंग में CO2 का कॉन्सेंट्रेशन इनिशियल डेज में जब दिया गया CO2 का कॉन्सेंट्रेशन, तो nitrogen fixation बहुत ज़्यादा हो रही थी, बहुत ज़्यादा हो रही थी। तो ये भी हमारा इस प्लॉट से समझ में आ रहा है कि हाँ ये भी हो, हुआ है, ये भी हुआ है, तो ये भी हमारा सही हो गया। There is continuous decrease in nitrogen fixation due to elevated CO2 treatment. अगर हम, अगर हम कह रहा है कि there is continuous decrease in nitrogen fixation, decrease in nitrogen fixation हो, अगर हम एलिवेटेड CO2 देंगे तो इंक्रीज होगा CO2 fixation, और यहाँ पे क्या लिख दिया है डिक्रीज, तो ये स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग हो जाएगा। Plant expose to continuous elevated CO2 had lower level of iron and molybdenum in their leaves. क्या हो रहा कि जब इस वाले एक्सपेरिमेंट में देखिए कि जैसे कंटिन्यूअस हमने एलिवेटेड CO2 level से एक्सपोज किया था, उस केस में क्या हो रहा था कि आयरन और मोलिब्डेनम का कॉन्सेंट्रेशन कम हो जा रहा था एक्सपेरिमेंटल में, तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि वो यूटिलाइज हो रहे हैं। तो द, तो ये भी सही होगा, plant expose to continuous elevated level of CO2 had lower level of iron and molybdenum in their leaf. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये भी एक्सपेरिमेंट से हमारा प्रूफ हो रहा है। तो हमें ये बताना था कि ये जो ऊपर के एक्सपेरिमेंट हुए उसमें से क्या चीज़ ऐसी है जो नहीं हम लोग इसको कह सकते हैं कि ये होता है। तो ये हमारा क्या होगा कि the initial exposure of elevated CO2 increase nitrogen fixation by this point, ये तो सही है हमारा। There is continuous decrease, continuous कह रहा है कि जब हमने CO2 का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा रहे हैं तो कंटिन्यूअस nitrogen fixation डिक्रीज हो रहा है, तो ऐसा नहीं इसमें दिख रहा है कंटिन्यूअस, ठीक है। पहला कि अगर हम डिक्रीज कर दें nitrogen fixation को और उसको कोरिलेट करें आयरन मोलिब्डेनम से, तो अगर आयरन मोलिब्डेनम का कॉन्सेंट्रेशन कम है तो nitrogen fixation का रेट भी कम हो सकता है, ठीक है, ये तो आप जानते ही ये तो। फिर दूसरा क्या है, इनिशियल एक्सपोजर, जब हम CO2 का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाते हैं तो उस समय क्या हो जाएगा, CO2 increase and nitrogen fixation by this point, point, ठीक। तो ये भी क्या हो गया, एलिवेटेड CO2 level पर nitrogen fixation बढ़ेगा।
और अगर हम कंटिन्यूअस डिक्रीज करेंगे नाइट्रोजन फिक्सेशन को तो एलिवेटेड CO2 की कॉन्सेंट्रेशन से कंटिन्यूअस नाइट्रोजन फिक्सेशन डिक्रीज नहीं होगा। अगर हम CO2 को लगातार बढ़ाते जाएंगे तो नाइट्रोजन फिक्सेशन होता जाएगा। The plant expose to continuous elevated level of CO2 had lower level of iron and molybdenum. तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं कि अगर हमने एलिवेटेड CO2 का कॉन्सेंट्रेशन रखा है तो यहाँ पे आयरन और मोलिब्डेनम का कॉन्सेंट्रेशन क्या हो रहा है, घट रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो कहाँ यूटिलाइज हो रहा है, नाइट्रोजनेज एंजाइम में यूटिलाइज हो रहा है और उसको यूज करके वो नाइट्रोजन फिक्स कर रहा है। ये यहाँ पे इस एक्सपेरिमेंट में ऐसा शो हो रहा है।